हमारे इंडिया में एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां 42 साल से कोई ट्रेन नहीं रुकी अगर वहां से ट्रेन गुजरती है तो ट्रेन की स्पीड आटोमेटिक बढ़ जाती है स्टेशन आने से पहले जो भी पैसेंजर होते हैं वो अपने खिड की दर्वाजे पूरी तरह से बंद कर लेते हैं आखिर क्या था इस रेलवे स्टेशन में जिसके लिए 42 साल तक ट्रेने नहीं रुकी दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं बेस्ट बैंगॉल से 260 किलो मिटर दूर जहां बैगून खोदर नाम का एक गाउ है जहां 1960 में एक रेलवे स्टेशन बनाया गया था और 1967 से यहां पर पैरानॉर्मल एक्टिविटी होने लगी यहां पर इस्टेशन मास्टर ने एक लड़की को ट्रेन के पीछे भागते हुए देखा है फिर धीरे धीरे वो लड़की इस्टेशन मास्टर को हर रोज दिखने लगी फिर इस्टेशन मास्टर उस इस्टेशन को छोड़ कर अपने गाउँ चले गए फिर वहां रहसे में तरीके से उनकी मृत्यू हो गई और इस कारण धीरे-धीरे सारे इस्टापुस रेलवे स्टेशन को शोर कर वहां से चले गए और धीरे-धीरे वहां पर ट्रेने रुपना बंद हो गई